Hello Guys, तो मैं deepanshu bharti अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं कुछ आपको इंटरेस्टिंग बताने वाला हूं kali Linux के बारे में। हम यहां पे आज kali Linux के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए देखते क्या मैं आपको बताने वाला हूँ, ज़्यादा देर ना करके चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले इस रेड बटन को प्रेस करके। ये बिल्कुल ही दोस्तों फ्री है, तो आप इसको आराम से सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जो भी मैं नया वीडियो आपको अपलोड करूँगा आपके लिए वो आपके पास सबसे पहले आ जाएगा, इसलिए बेल आइकन को भी यहाँ पे प्रेस कर ले, जो कि बेल आइकन वहाँ पे इस बटन के बगल में आ रहा होगा आपके। तो दोस्तों चलिए ज़्यादा देर ना करके इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं अभी मैं अपने kali Linux मशीन पे हूँ। तो kali Linux में आपको क्या करना है, मैं क्या बताने वाला हूँ, मैं आपको बताने वाला हूँ कि kali Linux में कौन कौन सा डायरेक्टरी जो होता है वो इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारा इसका मेन डायरेक्टरी होता है, boot, E T C, home, developer, user, sys, ये सब मेन इसका डायरेक्टरी होता है। तो इनमें से कौन कौन सा ऐसा डायरेक्टरी है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हैकिंग वगैरह कर रहे हैं kali Linux से तो आपको कौन कौन सा डायरेक्टरी आपको पता होना चाहिए कि ये डायरेक्टरी बहुत इंपॉर्टेंट है, कि इसी का अगर आप कंप्यूटर या सर्वर हैक करेंगे तो आपको पता होना चाहिए। और दूसरी बात दोस्तों, आप वैसे भी अगर नॉर्मल यूज़र है फिर भी अगर आप kali Linux यूज़ करते हैं तो आपको फिर भी पता होना चाहिए कौन कौन सा डायरेक्टरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और क्या क्या उसका काम होता है। दोस्तों एक एक करके मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे ऑलमोस्ट सात या आठ डायरेक्टरी है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और किस लिए इंपॉर्टेंट होता है ये भी मैं आपको साथ साथ बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहला डायरेक्टरी मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ वो है E T C slash E T C slash password, P A W S W D. तो बेसिकली ये एक फाइल होता है ई टी सी फोल्डर के अंदर पासवर्ड नाम का एक फाइल होता है, P A W S W D, W O R D password का स्पेलिंग होता है वैसे मुझे पता है, पर P A W S W D यही स्पेलिंग होता है kali Linux के अंदर। तो दोस्तों ये एक फाइल होता है जिसके के जिसके अंदर आपके जितने भी यूज़र हैं पीसी में वो सब आपको यहाँ पे लिस्ट करके आपको मिल जाएगा। तो मैं इसको क्या करता हूँ, ओपन करता हूँ, कैट ई टी सी पासवर्ड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे सिस्टम, मेरे kali Linux सिस्टम में जितने भी यूज़र है वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। रूट यूज़र है, डेमन यूज़र है, बिन से इस गेम मैन, ये सब यूज़र होते हैं। तो ये सब यहाँ पे अलग अलग काम के लिए होता है। मेरा मेन यूज़र यहाँ पे आप देख सकते हैं काली काली है। तो काली बेसिकली नॉर्मल यूज़र होता है, आपको ही पता होगा अगर आप kali Linux यूज़ कर रहे हैं तो। और यहाँ पे और भी डिटेल आपको मिल जाता है कि यूज़र का कोड क्या है, जैसे इसका कोड है वन थाउजेंड, और अगर एक और यूज़र होता तो उसका one thousand one, one thousand two ऐसे करके उसका कोड होता। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका होम डायरेक्टरी आ रहा है कि कहाँ पे इसके सारे फाइल्स पड़े हुए हैं, मतलब इस यूज़र के, और ये, ये कौन सा बैश स्क्रिप्ट चला सकता है, मतलब कौन सा टर्मिनल इसको मिला हुआ है। तो बिन बैश इसको मिला हुआ है, किसी किसी को बिन एस एच मिलता है, तो ऐसे अलग अलग होता है, वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताता हूँ एक और फाइल है यहाँ पे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फाइल है, कि ये बहुत ही ज़्यादा है। बस इसमें दोस्तों दिक्कत ये है कि आप नॉर्मली इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं, आप अगर रूट यूज़र हैं तभी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ cat E T C slash S H A D O W. तो आप देख सकते हैं नॉर्मली मैं इसको ओपन कर कर रहा हूँ तो यहाँ पे परमिशन जो है वो डिनाइड आ रहा है, क्योंकि इसको रूट परमिशन चाहिए होता है। तो मैं आगे सूडो लगा देता हूँ और पासवर्ड यहाँ पे एंटर किया मैंने, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आ चुका है। अब दोस्तों इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा दोस्तों ये होता है कि इसमें भी आपको सारे यूज़र्स मिलेंगे। जैसे कि इसमें सारा यूज़र्स दिख रहा था वैसे ही इसमें भी सेम दिखेगा। इसमें दोस्तों मेन फ़ायदा ये होता है कि इसमें आपको पासवर्ड मिलेगा साथ साथ में। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा काली यूज़र है उसका पासवर्ड ये यहाँ पे दिख रहा है। वो अलग बात है दोस्तों कि ये यहाँ पे इनक्रिप्टेड होता है, मतलब आपको डायरेक्टली ऐसे नहीं दिखेगा पासवर्ड की क्या है एग्जैक्टली। ये इनक्रिप्टेड होता है, पर इसको आप आराम से वर्ड ब्रूट फोर्स करके वर्ड लिस्ट से आप इसको आराम से क्रैक कर सकते हैं, हैशकैट के थ्रू या फिर जॉन द रिपर टूल होता है उसके थ्रू आप आराम से इसको क्रैक कर सकते हैं। ये दोनों फाइल बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट है। ये दोनों अगर आपको मिल गया तो आप उस सिस्टम के सारे यूज़र का पासवर्ड आपको मिल जाएगा और दोनों सबका डिटेल मिल जाएगा आपको। तो ये दोनों फाइल इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। अगर आप किसी का सर्वर हैक कर रहे हैं, किसी कोई वेबसाइट का सर्वर आपने हैक किया तो इस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद दोस्तों एक यहाँ पे डायरेक्टरी होता है dot sorry T M P का डायरेक्टरी होता है। यहाँ पे एल एस करता हूँ मैं, तो एल एस करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा टी एम पी। तो C D T M P करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक फोल्डर होता है जिस जो कि टेम्पररी फोल्डर होता है। टी एम पी का मतलब फुल फॉर्म आप समझ ही सकते हैं, टेम्पररी। तो जो भी फाइल वगैरह आप रन करते हैं, सर्विस वगैरह रन करते हैं, तो वो टेम्पररी जो भी फाइल सेव करता है वो इसके अंदर सेव करता है। तो आपको डिलीट करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। या फिर आप किसी का सर्वर हैक करते हैं और अगर आपको कोई ऐसा फाइल है जो आपको रन करना है लेकिन उसके लिए रूट परमिशन चाहिए, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, टेम्प के फोल्डर में कॉपी करके आप उसको रन कर सकते हैं। तो ये आराम से रन हो जाएगा, आपको बिना रूट परमिशन दिए रन हो जाएगा। तो दोस्तों ये था टेम्प फोल्डर। टेम्प फोल्डर ऐसे कुछ बहुत ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, लेकिन मेन इसका यूज़ यही है कि इसके अंदर आप कोई भी फाइल कॉपी करके आप बिना परमिशन के इसको रन कर सकते हैं। मतलब अगर नॉर्मली मैं कोई फाइल अभी इस सिस्टम के अंदर कॉपी करूं और मुझे परमिशन नहीं है रन करने का, तो वो मैं नहीं रन कर पाऊँगा। लेकिन अगर मैं इस टेम्प फोल्डर के अंदर रन कॉपी करूँगा और फिर रन करूँगा तो वो आराम से रन हो जाएगा। बस मुझे परमिशन चेंज करना होगा उसका सी एच मोड करके, वो आपको मैं पहले किसी वीडियो में बता चुका हूँ। kali Linux वाला कमांड जो था एक वीडियो, उसमें अगर आप देखेंगे तो उसमें मैंने आपको बताया था परमिशन कैसे देते हैं। दोस्तों वो वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड है अगर आप kali Linux यूज़र हैं तो। उसमें मैंने kali Linux के सारे कमांड ऑलमोस्ट बताए, जो भी यूज़फुल कमांड्स होते हैं वो सब मैंने आपको बताया हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे एक और फाइल आता है, जैसे कि यहाँ पे रूट रूट हमें परमिशन देता है कि हम नॉर्मल यूज़र क्या क्या कर सकते हैं। मतलब मैं यहाँ पे आईडी लिखता हूँ तो मेरा आप देख सकते हैं नॉर्मल यूज़र मेरा काली है। तो रूट हमें परमिशन देता है कि मतलब एक फाइल होता है उसमें सारा परमिशन लिखा हुआ होता है, सूडो का एक फाइल होता है तो उसमें सारा परमिशन लिखा होता है कि मैं क्या कर सकता हूँ क्या नहीं कर सकता हूँ, वो सब उसमें लिखा हुआ होता है। तो वो फाइल कौन सा है वो मैं आपको बताने वाला हूँ।
तो वो भी दोस्तों यहाँ पे ETC के अंदर ही मिलता है हमें। तो ETC और sudoer, S O D O E R, sudoers, sudo एक, हाँ तो सुडोअर्स इसका नाम है। तो ये आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे कि परमिशन यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे अगर आप जाएंगे तो ये, ये है मेन चीज़ यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि रूट जो है वो कौन कौन सा कमांड रन कर सकता है, और दूसरा यहाँ पे लिखा हुआ है all allow member to group, मतलब ग्रुप में अगर जो भी और मेंबर है, मतलब जैसे कि मैं यहाँ पे दूसरा यूज़र हूँ काली, तो वो भी यहाँ पे इस फाइल में तो लिखा हुआ है कि सारे कमांड रन कर सकता है, बस आगे उसको सूडो लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया होम फोल्डर किस लिए होता है, C D home slash home, C D slash home. तो ये फोल्डर दोस्तों इसलिए होता है, इसके अंदर जितने भी यूजर्स हैं उसके सारे फोल्डर आपको दिख जाएंगे यहाँ पे। तो सी टी एफ दोस्तों यूज़र नहीं है, ये मैंने फोल्डर खुद ही बनाया है, बस काली यहाँ पे यूज़र है। तो अगर कोई और भी यूज़र होता तो वो भी आपको यहाँ पे दिख जाता है, ऐसे फोल्डर का नाम होता है। तो बेसिकली होम फोल्डर के अंदर डेटा होता है, जो भी यूज़र है उसका डेटा होता है सारा, रूट को छोड़ के नॉर्मल जो भी यूज़र होता है उसका डेटा होता है इसके अंदर। इसके बाद दोस्तों है रूट स्लैश रूट। तो अब रूट का भी मैं बता ही देता हूँ, स्लैश रूट के अंदर भी रूट का डेटा होता है, जैसे होम में क्या होता है, जैसे नॉर्मली नॉर्मल यूज़र का डेटा होता है, वैसे ही स्लैश रूट में रूट का डेटा होता है। तो यहाँ पे मैं रूट के अंदर आ चुका हूँ। तो रूट के अंदर जो भी अब फाइल पड़ा हुआ है वो रूट फोल्डर के अंदर वो सब यहाँ पे मुझे दिख सकता है, लेकिन अगर वैसे मैं देखना चाहूँ तो नहीं दिखेगा। तो मैं फिर से नॉर्मल यूज़र बन गया यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों एक और यहाँ पे काम का फाइल होता है जो कि है यूज़र का फोल्डर। यहाँ पे आप फोल्डर देख सकते हैं यूज़र का ये रहा, या फिर यहाँ पे भी ये रहा। तो दोस्तों इस फोल्डर में क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। तो इस फोल्डर इस फोल्डर में मैं चला जाता हूँ सबसे पहले स्लैश यूज़र और फिर एल एस करता हूँ। तो दोस्तों इसके अंदर बेसिकली होता क्या है, इसके अंदर वैसे तो आप देख सकते हैं बहुत सारे फोल्डर्स हैं, पर मेनली इस फोल्डर में होता ये है कि जो भी आपके सिस्टम में टूल्स इंस्टॉल्ड है, मतलब जो भी आप टूल्स इंस्टॉल कर रहे हैं वो सारा इसके अंदर ही इंस्टॉल होता है। इसमें बिन के अंदर मेरे ख्याल से इंस्टॉल होता है, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, सीडी बिन के अंदर ही मेरे ख्याल से इंस्टॉल होता है। तो ये आप दोस्तों देख सकते हैं, हाँ बिन के अंदर ही। तो इसके अंदर जितना भी मैं टूल्स इंस्टॉल्ड है मेरे पीसी में, मतलब kali Linux वाला जो सिस्टम है उसमें जितना भी यहाँ पे टूल है वो सारा यहाँ पे आपको दिख रहा है, या फिर बिन में या फिर एस बिन में भी होता है। यहाँ पे C D S bin, S bin नाम का यहाँ पे आप फोल्डर देख सकते हैं। तो इन दोनों के अंदर आपका जो भी है इंस्टॉल्ड फाइल सब यहाँ पे आपको दिखेगा। इसके बाद दोस्तों एक फोल्डर आता है वेर नाम का, तो यहाँ पे एल एस करता हूँ मैं और सी डी यहाँ पे वेर। तो ये दोस्तों बेसिकली मिसलेनियस डायरेक्टरी इसको बोलते हैं, मतलब मिसलेनियस डायरेक्टरी मतलब इसमें इंपॉर्टेंट फाइल होते हैं। अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू में जाकर आप जाएंगे डब्ल्यू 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 में, तो यहाँ पे आपको सर्वर के फाइल्स मिल जाएंगे जो भी है, या फिर लॉग वगैरह भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको सी डी लॉग, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो वेर का फोल्डर दोस्तों मिसलेनियस बोला जाता है इसको, और इसके अंदर आपको काम का फाइल मिलता है, जो भी विंडोज़ मतलब kali Linux को रन करने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट फाइल है वो सब आपको ऑलमोस्ट इसके अंदर मिलता है। तो दोस्तों यही था, मैंने आपको बता दिया कौन कौन सा फाइल है वो। एक बार मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ दोबारा से लिख के भी यहाँ पे आप दोस्तों बता देता हूँ, और आपको नोटपैड फाइल आपको नीचे मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा डिटेल कौन कौन सा है वो डायरेक्टरी, तो आप वहाँ से भी देख के दोबारा, मतलब अगर आप वीडियो में भूल गए तो आप दोबारा उधर से देख सकते हैं। तो ये आप दोस्तों देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे लिख दिया सारा, जैसे कि आप एक बार दोबारा से देख सकते हैं कि पहला क्या था, ईटीसी पासवर्ड नाम का एक फाइल था, इसमें क्या होता है यूजर्स के सारे पासवर्ड होते हैं। दूसरा है ईटीसी शैडो, इसमें क्या होता है यूज़र लिस्ट भी होता है और पासवर्ड भी होता है, दोनों यहाँ पे होता है, यूज़र का नाम वगैरह और लिस्ट वगैरह पूरा डिटेल आपको मिल जाता है। इसके अंदर सिर्फ यूज़र का नाम मिलता है और इसके अंदर सारा डिटेल मिलता है आपको। इसके बाद टेम्प फोल्डर है, टेम्प यहाँ पे एक फोल्डर होता है जो कि जिसके अंदर टेम्प फाइल सेव होता है, मतलब टेम्प्रेरी फाइल सेव होते हैं सारे, जो भी प्रोग्राम रन हो रहा है उसके टेम्पररी फाइल सेव होते हैं। और शटडाउन होने के बाद इसके अंदर के सारे फाइल डिलीट हो जाते हैं। बेसिकली मैं नॉर्मल बात में ये बोलूँ तो टेम्पररी जब तक सिस्टम ऑन है तब तक इसके अंदर सेव होता रहता है और फिर उसके बाद डिलीट हो जाता है। और कोई प्रोग्राम अगर आपको रन करना हो, आपके पास परमिशन नहीं है, तो आप इस फोल्डर के अंदर कॉपी करके उसको रन कर सकते हैं। और दोस्तों विंडोज़ में भी टेम्प फोल्डर होता है, सेम उसी के तरह ही है। इसके बाद दोस्तों ई टी सी सूडो और एक फाइल है, इसके अंदर क्या होता है यूज़र के लिए परमिशन सेट किया जाता है, मतलब रूट के थ्रू, मतलब जो भी रूट यूज़र है वो पर नॉर्मल यूज़र के लिए परमिशन सेट करता है इस फाइल के अंदर। इसके बाद दोस्तों स्लैश रूट एक फोल्डर है यहाँ पे, मतलब डायरेक्टरी है, जो कि नॉर्मल भाषा में अगर विंडोज़ की बात करूँ मैं तो विंडोज़ में सी यूज़र और यूज़र के बाद एक एडमिन नाम का एक फोल्डर होता है, उस फोल्डर की तरह है सेम टू सेम। और इसके अंदर रूट के सारे फाइल्स होते हैं, मतलब रूट यूज़र जो भी है उसके सारे जो भी पर्सनल फाइल वगैरह वो इसके अंदर होते हैं। इसके बाद दोस्तों होम है स्लैश होम, तो होम के अंदर आप एक तो देख सकते हैं कितने यूज़र हैं इसके अंदर, सबका फोल्डर मिल जाएगा आपको। मतलब बेसिकली नॉर्मल यूज़र जो भी होते हैं, मतलब नॉर्मल यूज़र जो भी है उसका पूरा डाटा इसके अंदर होता है होम के अंदर, मतलब पर्सनल फाइल जो भी है वो होम फोल्डर के अंदर होता है। तो जैसे विंडोज़ में होता है सी यूज़र नाम का एक फोल्डर होता है, उसी की तरह इस ये होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्लैश यूज़र नाम का एक डायरेक्टरी है जो जिसके अंदर कि आपको सारा इंस्टॉल्ड ऐप मिल जाएगा। इंस्टॉल्ड ऐप अगर स्लैश यूज़र और स्लैश बिन अगर आप करेंगे, स्लैश यूज़र स्लैश बिन, तो इसके अंदर आपको इंस्टॉल्ड मिल जाएगा, जो भी इंस्टॉल्ड ऐप है वो सब आपको दिख जाएगा। इसके बाद या फिर आप एस बिन भी कर सकते हैं, दो है यहाँ पे। तो जैसे विंडोज़ में आपको पता होगा सी प्रोग्राम फाइल एक यहाँ पे फोल्डर होता है, तो उसी के तरह सी प्रोग्राम फाइल एस यहाँ पे बिन, और एक और फोल्डर होता है प्रोग्राम फाइल एक्स एटी सिक्स, आपने ध्यान दिया होगा कभी तो, तो उसके तरह एस बिन आप मान सकते हैं। तो ये है यहाँ पे, इसके अंदर आपको सारे इंस्टॉल्ड ऐप मिल जाते हैं। और स्लैश वेयर यहाँ पे मिसलेनियस डायरेक्टरी है, मतलब इसके अंदर विन जो kali Linux के इंपॉर्टेंट फाइल होते हैं बहुत ज़्यादा वो इसके अंदर होते हैं, जो कि डिलीट आप नहीं कर सकते हैं। और इसके बाद विंडोज़ है, जैसे सी में मैं बात करूँ, सी बोलूँ मतलब नॉर्मल विंडोज़ ओएस में, तो विंडोज़ नाम का एक फोल्डर होता है। सी में अगर आप जाएंगे सी ड्राइव में, उसके बाद विंडोज़ एक आपको यहाँ पे फोल्डर मिलता है, तो उस फोल्डर की तरह है सेम टू सेम ये भी यहाँ पे। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, मैंने आपको बता दिया कि क्या है यहाँ पे, कौन-कौन से वो इंपॉर्टेंट डायरेक्टरी है। ये दोस्तों आपको हैकिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है अगर आप है, आप हैकिंग में जा रहे हैं। दोस्तों इसको अपने ध्यान में रख ले, आपको याद कर ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, मैंने आपको बता दिया। वीडियो अगर दोस्तों अच्छी लगी हो या फिर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करना। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बिना मत जाना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिल्कुल ही फ्री है दोस्तों। यहाँ पे आप और भी वीडियो चेकआउट कर सकते हैं kali Linux के लिए, और भी वीडियोज़ मैंने बनाए हुए हैं। और दोस्तों अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपके लिए और भी ऐसे वीडियोज़ बना पाऊंगा। आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन है। तो दोस्तों देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।